Good morning students. Students, मैं Sujata ma'am, standard four, subject Hindi grammar है और चैप्टर थ्री है। हम लोग पढ़ेंगे शब्द विचार। शब्द विचार का पार्ट थ्री। बच्चों, पिछले क्लास में हम लोग शब्द के बारे में और कुछ शब्दों के भेद के बारे में पढ़े थे। आज हम लोग उसके आगे पढ़ेंगे शब्द के प्रकार के बारे में, जिसको कुछ मैं पहले बताई हूँ कि शब्द के चार प्रकार होते हैं। अर्थ के आधार पर, विकार या प्रयोग के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर, बनावट के आधार पर। तो बच्चों, अर्थ के आधार पर, विकार के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर मैं पहले पढ़ा चुकी हूँ, जो आज हम लोग इसको आगे बढ़ेंगे और आगे इसको समझेंगे। बच्चों, बनावट के आधार पर शब्द के भेद। बनावट के आधार पर शब्द के तीन भेद होते हैं। पहला है रूढ़ शब्द, दूसरा है यौगिक शब्द, तीसरा है योग रूढ़ शब्द। बच्चों, रूढ़ शब्द क्या है इसको हम लोग समझते हैं। रूढ़ शब्द वे शब्द जो परंपरा से किसी व्यक्ति, स्थान, वस्तु या प्राणी आदि के लिए प्रयोग होते चले आ रहे हैं, होते चले आ रहे हैं, उन्हें रूढ़ शब्द कहते हैं। परंपरा मतलब पहले से ये शब्द प्राणी, वस्तु, व्यक्ति, इन सभी के लिए इन शब्द का प्रयोग होते आ रहे हैं। इन शब्दों के खंड करने पर इनका कोई अर्थ नहीं निकलता। ऐसे शब्द रूढ़ शब्द कहलाते हैं। यानी खंड करने पर ये शब्द अर्थहीन हो जाते हैं। जैसे नाक, घोड़ा, मेज, पुस्तक इत्यादि। यहाँ नाक शब्द है, इसको अलग करने पे ना और क। बच्चों, इसका कोई अर्थ नहीं निकलता।
घोड़ा, इसको अलग अलग हम लोग करेंगे, इसका कोई अर्थ नहीं निकलेगा। यहाँ पे है मेज, इसको हम लोग अलग अलग करेंगे, इसका भी कुछ अर्थ नहीं निकल पाएगा। पुस्तक, इसका भी कुछ अर्थ नहीं आएगा। तो बच्चों, इसको मैं फिर से एक बार पढ़ देती हूँ। वे शब्द जो परंपरा से किसी व्यक्ति, स्थान, वस्तु या प्राणी आदि के लिए प्रयोग होते चले आ रहे हैं, उन्हें रूढ़ शब्द कहते हैं। इस शब्दों के खंड करने पर इनका कोई अर्थ नहीं निकलता, यानी खंड करने पर ये शब्द अर्थहीन हो जाते हैं। इनको खंड करेंगे, अलग अलग बांटेंगे तो अर्थहीन रहेगा, जिसका कोई अर्थ नहीं निकलेगा। जैसे बच्चों, नाक, घोड़ा, मेज, पुस्तक इत्यादि अलग अलग करके हम लोग बांटेंगे, कुछ अर्थ नहीं निकलेगा। नाक बता चुकी हूँ, ना और क, कुछ अर्थ नहीं है। घोड़ा, घो और रा, कुछ अर्थ नहीं है इसका। मेज का भी कुछ नहीं निकला, पुस्तक का भी करेंगे, बांट लेंगे, कुछ नहीं निकलेगा इत्यादि। बच्चों, यौगिक शब्द क्या है, इसके बारे में हम लोग आगे समझते हैं। ये शब्द दो शब्दों के योग से बनते हैं। यौगिक शब्द दो शब्दों के योग से बनते हैं। दो शब्दों को जोड़ा जाए तब शब्द बनता है। योग का अर्थ होता है जोड़। अतः दो शब्दों के जोड़ से बने ऐसे शब्द जो सार्थक होते हैं। दो शब्दों को जोड़ने से ऐसे शब्द बनेंगे जो सार्थक होगा, जिसका कुछ अर्थ निकलेगा। यौगिक शब्द कहलाते हैं। इनके टुकड़े किए जा सकते हैं। इनको टुकड़े करने पे कुछ अर्थ निकलता है। जैसे पुस्तकालय, पुस्तक और आलय। पुस्तक किताब हुआ और आलय भंडार हुआ, जहाँ किताबों का भंडार हो, पुस्तकालय, दोनों का अलग अलग अर्थ निकल गया। योग मतलब जोड़, एक साथ भी करने पे निकला, अलग अलग करने पे भी अर्थ निकल गया। घुड़सवार, घोड़ा और सवार, अलग अलग इसको कर दिए फिर भी अर्थ निकला, एक जगह करेंगे फिर भी निकल गया। विद्यालय, विद्या और आलय, शिवालय, शिव और आलय इत्यादि। इन सब का एक जगह करने पे इसका अर्थ निकल गया। बच्चों, तीसरा है योगरूढ़।
इसको आगे हम लोग पढ़ते हैं और बच्चों आप लोग भी समझिएगा। जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से बने हो और उनके विशेष अर्थ निकले, वे शब्द योग रूढ़ कहलाते हैं। दो या दो से बच्चों, दो या दो से अधिक शब्द मिलने पे जो विशेष अर्थ निकलता है, अलग अर्थ निकल जाता है तो उसे योग रूढ़ कहते हैं। जैसे पंकज, पंक कीचड़ होता है, जिनका जन्म कीचड़ से हुआ हो, अर्थात कमल। पंकज कमल को कहते हैं। यह एक विशेष अर्थ निकल गया पंकज से। लंबोदर अर्थात लंबा है उदर, गणेश जी, ये विशेष अर्थ निकल गया। किनका उदर लंबा है? गणेश जी का। चक्रपाणि विष्णु, पाणी मतलब हाथ, चक्र मतलब जिनके हाथ में चक्र है वो विष्णु है, ये विशेष अर्थ निकला। नीलकंठ, नीला है कंठ जिनका, वो शिव हैं। इत्यादि ऐसे शब्द योग रूढ़ कहलाते हैं। बच्चों बच्चों कुछ प्रश्न हैं जो बहुविकल्पी प्रश्न है, इनको बच्चों आप ध्यान से देखिएगा, पीछे पढ़िएगा और इन सबको बनाइएगा। शब्द किसे कहते हैं? वर्णों के समूह को, वर्णों के सार्थक मेल को, वाक्य में प्रयोग किए गए शब्दों को, इन सबों को ये बच्चों आप लोगों को मिल जाएगा पीछे। दूसरा प्रश्न है, विकार के आधार पर शब्दों के भेद कितने होते हैं? कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? ये भी इसी में है। प्रयोग मतलब विकार के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं, इसमें मिलेगा आपको। आप इतने ध्यान से पढ़िएगा कि सब इसी में है। उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं। यौगिक शब्द की विशेषता है, ये इसी में है, इसमें से देखिएगा। उम्मीद है आप लोग जो भी पढ़ रहे हैं वो ध्यान से पढ़ाई कर रहे हैं। बच्चों आप लोग इसको बनाइएगा और ध्यान से अच्छे से पढ़िएगा। Thank you.